Facts of Taarak Mehta ka Ooltah Chashmah Sony सब पर प्रसारित होने वाला शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा साल 2008 में शुरू हुआ था। तब से लेकर आज तक ये शो दर्शकों को हंसाने में कभी फेल नहीं हुआ है। jethalal से लेकर बबीता जी तक सभी किरदारों ने दर्शकों के दिलों में अपनी एक खास जगह बनाई है। हाल ही में इस शो को पूरे 14 साल हो गए। इस खास मौके पर हम आपको टीवी के सबसे हिट शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा के 14 दिलचस्प बातों के बारे में बताने जा रहे हैं। फैक्ट नंबर वन, क्या आप जानते हैं कि तारक मेहता का उल्टा चश्मा के वास्तविक लेखक कौन हैं? ये शो गुजरात के मशहूर लेखक तारक मेहता के कॉलम ऊंधा चश्मा पर आधारित है, जिसे बाद में किताब के रूप में छापा गया था और फिर शो बनने पर इसका नाम तारक मेहता का उल्टा चश्मा रखा गया। फैक्ट नंबर टू, jethalal को मिला था बापूजी का किरदार। jethalal का किरदार निभाने वाले Dilip Joshi को पहले बापूजी का रोल मिला था, हालांकि बाद में इस रोल को अमित भट्ट को दे दिया गया था। फैक्ट नंबर थ्री, jethalal से उम्र में छोटे हैं बापूजी। शो में बापूजी का किरदार निभाने वाले अमित भट्ट उम्र में अपने बेटे यानी jethalal Dilip Joshi से भी छोटे हैं। फैक्ट नंबर फोर, jethalal की पत्नी Dayaben और साला सुंदर असली भाई बहन शो में भाई बहन का रोल निभाने वाले Dayaben उर्फ Disha Vakani और सुंदर यानी मयूर वकानी असल में भी भाई बहन हैं। Fact number five, Limca book के बाद Guinness book of world records में शामिल होगा शो। सबसे लंबे समय से टीवी पर राज करने वाला ये शो लिम्का बुक में तो अपनी जगह बना चुका था, लेकिन अब ये show Guinness book of world records में अपनी जगह बनाने जा रहे हैं। शो ने 3000 एपिसोड पूरे कर लिए हैं। Fact number six, Gokuldham society की असलियत। Gokuldham Society के इर्द गिर्द घूमने वाला तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो दिखने में भले ही असली लगता होगा, लेकिन वास्तव में यह फिल्म सिटी में बनाया गया डमी है। फैक्ट नंबर सेवन, jethalal के रूम से किचन तक नहीं है कोई रास्ता। एक फैमिली शो होने के नाते कई बार रूम और किचन का जिक्र किया जाता है, लेकिन वास्तव में शो में कोई किचन और रूम है ही नहीं। सीन के हिसाब से इसे एडजस्ट किया जाता है। फैक्ट नंबर एट, jethalal की दुकान की असलियत बात जब शो की आती है तो jethalal, सोढ़ी और अब्दुल की दुकानें भी चर्चा में रहती हैं, क्योंकि वह तीनों कई बार दुकानों पर चर्चा करते नजर आते हैं। देखने में भले ही ये असली लगता हो, लेकिन वास्तव में ये भी गोकुल धाम की डमी का हिस्सा है। फैक्ट नंबर नाइन, jethalal की दुकान का असली मालिक कोई और। आपको लग रहा होगा कि गोकुल धाम और अन्य लोकेशन की तरह jethalal की इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान भी नकली है, लेकिन ऐसा नहीं है। jethalal की गड़ा इलेक्ट्रॉनिक्स असली है, जो शेखर गड़ियार की है। ये दुकान मुंबई के खार इलाके में है और जब भी सीन होता है jethalal इसी जगह पर शूटिंग करते हैं। फैक्ट नंबर टेन, असित मोदी नहीं बल्कि Dilip Joshi का था। TMKOC का आइडिया भले ही शो के प्रोड्यूसर असित मोदी हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि शो के कई सीन्स का आइडिया Dilip Joshi का है। बबीता जी का आइडिया भी उन्हीं का था और इसी की बदौलत शो आज हाइप पर है। फैक्ट नंबर 11, स्क्रिप्ट लिखने वाले तनुज को jethalal ने बनाया। अय्यर इस बात में कोई शक नहीं है कि jethalal काफी क्रिएटिव हैं। उन्होंने अय्यर की भूमिका निभाने वाले तनुज महाशब्दे को अय्यर के रूप में अप्रोच किया था, जो पहले शो की स्क्रिप्ट लिखा करते थे। फैक्ट नंबर 12, इंस्पेक्टर चालू पांडे थे क्रिएटिव कंसल्टेंट। शो में ऐसे कई किरदार हैं जो पहले एक्टिंग के अलावा बैकसाइड में इसके लिए काम करते थे। उदाहरण के तौर पर इंस्पेक्टर चालू पांडे उर्फ दया शंकर पांडे पहले क्रिएटिव कंसल्टेंट हुआ करते थे। फैक्ट नंबर तेरह, एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर निभाते हैं ये रोल। शो में jethalal के साले सुंदर के दोस्त का किरदार निभाने वाले जतिन TMKOC के एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं। फैक्ट नंबर 14, सबसे छोटे आर्टिस्ट को मिलते थे सबसे ज्यादा पेमेंट। jethalal के बेटे का किरदार निभाने वाले पुराने टप्पू यानी भव्य गांधी चाइल्ड आर्टिस्ट में सबसे ज्यादा पैसे वसूलने वाले एक्टर थे, जिन्हें एक एपिसोड के टेन हजार रुपये मिलते थे।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कमेंट जरूर करें और वीडियो देखने के लिए बने रहे।